Auditing तो यार अभी तो देखो रिकॉर्डेड क्लास है, अगर ये मान लीजिए लाइव क्लास होती तो मैं आपसे डिस्कशन करता कि what is auditing. एकदम से अगर आपसे कोई पूछे कि यार ऑडिट होता क्या है तो आप क्या बोलते हैं? सोचो दिमाग में दो मिनट के लिए, आपके दिमाग में एक लाइन आएगी। 99% बच्चे क्या बोलेंगे, सर ऑडिट का मतलब होता है, अगर मैं आपसे बोलूँ कि लाइन लिख के दिखाओ, ठीक है, ऑडिट का मतलब क्या होता है, तो आप क्या बोलोगे, सर ऑडिट is, मैं बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ आपको, checking of financial statement of an organisation. आप यही बोलोगे, आपके मन में यही चल रहा होगा, ठीक है। <laughs> सर हाँ सर, सीधी सी बात है, ऑडिट का मतलब होता है हाँ, कंपनी की बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक करना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करना। तो ये कहाँ तक ये बात सही है? एक जनरल पर्सपेक्टिव से आपसे पूछूं तो आप यही बोलोगे, करेक्ट। तो मैं आपको बता दूं कि जो आपने बोला ये बिल्कुल सही है, यही होता है ऑडिट, एग्जैक्टली यही होता है ऑडिट। बट सर कि ये पूरा हमें ऐसे ही लिखना है क्या? ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है? ये करेक्ट तो है, पर क्या ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है? नहीं सर, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं है, ये सिर्फ अराउंड थर्टी टू फोर्टी परसेंट ही करेक्ट है, ठीक है। आइए समझते हैं क्यों। Auditing की डेफिनेशन समझने से पहले Auditing होता क्या है, हमें एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि बिजनेस क्या होता है। ऑडिट तो आप किसी बिजनेस का करोगे, किसी कंपनी का करोगे, है ना। ऑडिट ऐसा तो नहीं कि सड़क पे चलते ही किसी बंदे को पकड़ के आपने ऑडिट कर लिया, है ना। तो कोई कंपनी होगी, कोई काम करती होगी, कुछ बनाती होगी, कोई सर्विस देती होगी, ठीक है। तो एक बार हम बिजनेस समझ लेते हैं, तब आपको मैं ये डेफिनेशन कराऊंगा ना तो आपको यूँ समझ में आ जाएगी, ठीक है, कि ऑडिट होता क्या है। देखिए अभी ये बेसिक चीज़ें हैं, सब्जेक्ट हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं। अभी कुछ बच्चों को लग सकता है कि यार सर बहुत टाइम लग रहा है, क्योंकि अभी पहले कुछ क्लासों में आपको लग सकता है कि सर स्लो पेस है। स्लो पेस नहीं है दोस्त, अभी हमें ज़्यादा समय देना पड़ेगा, क्योंकि हमारा जब तक बेस स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो इमारत स्ट्रॉन्ग नहीं बनेगी, ठीक है। तो अभी एक बार समझ लेते हैं कि एक बिज़नेस क्या होता है, बिज़नेस काम कैसे करता है, बिज़नेस बनता कैसे है, कंपनी बनती कैसे है, फिर हम जानेंगे कि उसको चेक कैसे करना है।
हमें पहले ये तो पता हो कि काम या धंधा होता क्या है। तो देखो, मान लीजिए किसका एग्जाम्पल लूँ, चलो मोबाइल इंडस्ट्री का लेते हैं। मान लीजिए कंपनी है, कौन सा फ़ोन आप यूज़ करते हो? आईफोन ले लें, चलो चलो सैमसंग ले लेते हैं। सैमसंग ही लिखा है ना भाई, सैमसंग इंक, ठीक है। सैमसंग मान लो एक कंपनी बनी। अब कंपनी जब बनती है तो कैसे बनती है? ऐसा थोड़ी ना कि कंपनी आप गए मुँह उठा के आपने कंपनी बना दी, ऐसा नहीं होता दोस्त। कंपनी के लिए आपको फॉर्म फाइल करना होता है, एक फॉर्म भरते हो आप। इंडिया में मान लो ये कंपनी इंडिया की होती है, ठीक है, ये इंडिया की कंपनी होती तो यहाँ पे क्या होता, लिमिटेड। मान लीजिए दो मिनट के लिए ये इंडिया की कंपनी है, I am sorry, India की कंपनी, हम एक सैमसंग कंपनी बना रहे हैं, ठीक है। अब उस वो बनती कैसे, पहले जानते हैं कंपनी बनती कैसे है। कंपनी बनने का ना एक हमारा डिपार्टमेंट है R O C. R O C मतलब सर क्या होता है, रजिस्टर, रजिस्ट्रार ऑफ कॉर्पोरेट। मैं पहले लिख देता हूँ आपको, कहाँ पे लिखा हूँ, यहाँ लिख देते हैं, R O C, registrar of companies affairs, ठीक है। मतलब एक डिपार्टमेंट होता है गवर्नमेंट का जो कि जहाँ पे जाके आप वहाँ पे फॉर्म फाइल करते हो, डिटेल देते हो, अपने सारे प्रूफ देते हो, तब आप एक कंपनी बना सकते हो, ठीक है। तो उसको हम शॉर्ट में हम ये नाम ये यूज़ करते हैं आर ओ सी, रजिस्ट्रार बोल लो या फिर आर ओ सी बोल लो, आप कुछ भी बोल सकते हो उसको। तो मैं ज़्यादातर वर्ड रजिस्ट्रार, रजिस्ट्रार या फिर आर ओ सी यूज़ करूँगा अभी के लिए, आगे काम नहीं आएगा, अभी बहुत लेट थोड़ा बहुत काम आएगा तो आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं गया, यहाँ पे मैंने फॉर्म फाइल कर दिया। अब वो लोग क्या करेंगे, फॉर्म का, ये फॉर्म का भी बता देता हूँ, ऐसा तो ज़रूरत नहीं है। I N C one करके एक फॉर्म होता है, ठीक है। अब फॉर्म फाइल कर दिया, फिर उन्होंने चेक किया कि हाँ भाई सारे डॉक्यूमेंट्स जिस फॉर्म के साथ लगाए हैं वो सही हैं, ठीक है। उसके बाद उन्होंने इसको हमें सर्टिफिकेट दे दिया एक, ठीक है, सर्टिफिकेट दे दिया। इस सर्टिफिकेट को क्या बोलते हैं, इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट। इसको हटा देता हूँ मैं, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन बोल लो चाहे, ठीक है। इस सर्टिफिकेट का मतलब है कि हमारी कंपनी एक सैमसंग लिमिटेड नाम के नाम से रजिस्टर्ड हो गई, ठीक है। और बोलोगे सर ये चीज़ें कैसे काम आएंगी, तो ये चीज़ सब, सब चीज़ काम में आएंगी। अभी रुक जाओ, मान लो कंपनी बन गई, कंपनी बन गई, उस कंपनी का काम क्या है, सैमसंग मैंने इसलिए लिखा है, मान लीजिए कंपनी का काम है मोबाइल बनाना, सैमसंग के मोबाइल आते हैं, करेक्ट। अब ये काम करेगी कैसे कंपनी, आप कोई धंधा करते हो कैसे करते हो। अब ये कंपनी क्या करेगी, मान लो, मान क्या लोग यही करेगी, पहले तो रॉ मटेरियल खरीदेगी कहीं से, करेक्ट। रॉ मटेरियल किसी से खरीदेंगे, रॉ मटेरियल में कुछ भी आ सकता है आपका, जैसे मान लो आ, जो पार्ट्स हो गए इसके, स्क्रीन हो गई, मदरबोर्ड हो गया, मदरबोर्ड हो गया, ऐसे स्क्रीन तो ये खुद ही बनाता है, स्क्रीन हो गई, आ, प्लास्टिक हो गया, ये इसने किसी से ख़रीदा, ठीक है, परचेज किया, देख रहे हैं आपको, ठीक है। यहाँ से इसने रॉ मटेरियल ख़रीदा, अब इसने अपनी ही फैक्ट्री में इसको माल को बनाया, क्या बोलते हैं उसको, फिनिश गुड्स बोलते हैं। ये आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा कॉस्टिंग वगैरह में, या फिर वैसे भी इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा। फिनिश गुड्स क्या है हमारा यहाँ पे, फिनिश गुड्स है हमारा क्या है, मोबाइल, ठीक है, मोबाइल बना देते हैं, आजकल ये चल रहा है ना, ठीक है, ये आ गया मोबाइल, ठीक है, ठीक, मोबाइल। अब मोबाइल को इन्होंने आगे सेल कर दिया मार्केट में, किसको सेल करा, सेल ही लिख देता हूँ, हम ज़्यादा बहुत सी चीज़ें होती है, लेकिन अभी आप इतना ही जान लो क्योंकि मुझे आपको ऑडिट समझाना है, ठीक है दोस्तों। मोबाइल को सेल कर दिया मार्केट में, कहाँ पे, मोटा मोटी हर एक ऑर्गेनाइजेशन, चाहे सर्विस सेक्टर भी हो, यही करता है वो। मान लो एक सीए है, ये तो मैंने आपको दे दिया गुड्स अगर बेच रहा है, मान लो कोई सीए है, वो अपनी सर्विसेज दे रहा है, वो अपना ऑफिस खोल के बैठा है, तो क्या करेगा वो, ऑफिस खोला है, उसका, उसके लिए परचेसेस क्या हैं, वो कुछ चीज़ें प्रिंटर खरीद के लाएगा, कुछ किसी और सीए से भी हो सकता है कंसल्टेंसी ले और अपने क्लाइंट के लिए यहाँ पे उसके, उसको, उसके रिटर्न भरे, उसके बुक्स ऑफ अकाउंट का ऑडिट करे, यही तो करेगा ना। तो वो चीज़ हर इंडस्ट्री करती है, ठीक है। अब इसमें और भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि अब ये कंपनी क्या करती है, लोन भी लेती है। कंपनियाँ लोन भी तो लेती है ना यार, लोन लेके वो फिर आगे लगाती हैं पैसा, अपने बिजनेस में लगाती हैं। जैसे पैसा, जैसे आपने देखा शार्क टैंक देखा होगा आजकल, शार्क टैंक आता है ना, देखा करो, अच्छी चीज़ें देखा करो। शार्क टैंक में वो आते हैं फंडिंग लेने, मार्केट से पैसा उठाते हैं और उन्होंने जो अपना काम खोला है, अपना धंधा खोला, वो धंधा बढ़ाते हैं, तो धंधा बढ़ जाता है, तब उन लोगों को वो पैसा अपना लोन का या फिर इक्विटी का पैसा उन्हें वापस कर देते हैं। यही होता है। तो कंपनियाँ, कहने का मतलब है लोन भी लेगी है, ठीक है। तो मोटा मोटी एक कंपनी इतनी चीज़ें करती है, बहुत सी चीज़ें होती हैं इसके अंदर, बट अभी हम बेसिक पर्सपेक्टिव से समझना चाहते हैं कि होता क्या है। अब इतना सब कंपनियां करती हैं और हमने डेफिनेशन में क्या पढ़ा था आपकी कि हमारा काम क्या होता है ऑडिटर का, ऑडिट का मतलब क्या होता है कि सर बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक करना, ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स को चेक करना। तो एक बार बताओ, ये चीज़ें भी तो हैं, जैसे चलो ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आ जाएंगे, इसके बिल्स आ जाएंगे। अब ये चीज़ें, ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स थोड़ी है। मान लो कंपनी बनी थी, जो हमने फॉर्म भरा था आरओसी को, ये बनाया गया था मोबाइल बनाने के लिए, हमने इसमें लिखा था कि हम मोबाइल बनाएंगे जी, ठीक है, लेकिन हम बना रहे हैं यहाँ पे गाड़ियाँ, कार बनाने लग गए हम, ठीक है। तो हमें ये डॉक्यूमेंट भी चेक करने हैं। तो ऑडिटर का काम सिर्फ ये नहीं है कि आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक कर लिया बस ख़त्म हो गया। ऑडिटर का काम ये भी है कि <clears throat> उस चीज़ को स्टार्टिंग से देखना कैसे है, स्टार्ट टू एंड चीज़ों को चेक करना है, उनके डॉक्यूमेंट बनाने हैं कि हाँ जी हमने ये चीज़ चेक की है, हमने ये चीज़ मंगाई थी। ये भी रिकॉर्ड करना होता है कि हमने मंगाया क्या था उससे। ऐसा नहीं है कि आपने मान लो आपने सेल्स का रजिस्टर मंगा लिया, आप ऑडिट करने जा रहे हो, सेल्स का रजिस्टर मंगा लिया आपने, कंपनी से बोला कि अपना सेल्स का रजिस्टर ले आओ जी, तो आपको ये भी आपके जो डॉक्यूमेंट होंगे यानी ऑडिटर के जो डॉक्यूमेंट होंगे वो अपने डॉक्यूमेंट में ये भी लिखेगा कि हाँ मैंने इससे सेल्स का रजिस्टर मांगा था इस डेट को। जो बड़ी बड़ी कंपनियों का ऑडिट होता है ना वो दोस्तों ऐसे ही होता है। छोटी मोटी कंपनियों को तो वैसे ही कर देते हैं लोग ऑडिट कि हाँ चलो जी आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट हैं जी, ये टैली है, अपना जल्दी से देख लो सारी चीज़ें मैच हो रही हैं कि नहीं हो रही। बट एक्चुअल में जो बड़ी कंपनियां होती है उनका ऑडिट एक एक स्टेप वाइज होता है और वो हर स्टेप रिकॉर्ड करना होता है, ये सीए की ड्यूटी होती है, ठीक है। तो अब मान लो इस कंपनी का ऑडिटर अपॉइंट हो गया, इसने अपना ऑडिटर अपॉइंट कर लिया जी, ठीक है, ऑडिटर।
ऑडिटर मान लो इसका है, मान लीजिए A B and chartered accountant, ठीक है, ये मान लीजिए। तो अब A B and chartered accountant इस कंपनी का ऑडिट करने जा रही है, तो ये क्या करेगी, ये पूछेगी कि सर यहाँ पे जो मैनेजमेंट बैठा होगा, ठीक है, मैनेजमेंट या फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, ये क्या करेगा, इससे कहेगा कि सर एक काम कीजिए, आप पहले ना कंपनी के जो मेनली जो बेसिक इनकॉर्पोरेशन के डॉक्यूमेंट है ना सर, एक बार हमें वो दिखाओ। तो कहेंगे ठीक है सर। तब ये देखेगा, देखेगा कहेगा कि अरे यार सर आपने तो जब फॉर्म भरा था, जब अपनी कंपनी बनाई थी तो आपने बोला था कि हम तो मोबाइल बनाएंगे, लेकिन आप बना रहे हो क्या कार। सर ये तो गलत बात हो गई, आप तो यहीं गलत हो। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। अब मान लो कि ये सही बनाया इसने, इसलिए मोबाइल ही बनाना चाहता है, तो ये डॉक्यूमेंट इसका कंप्लीट हो गया। अब वो क्या करेगा, वो परचेसेस भी देखेगा, फिनिश गुड्स भी देखेगा, सेल भी देखेगा कितनी हुई है, लोन भी देखेगा कि क्या लिए हैं क्या नहीं लिए, मैनेजमेंट से भी बात करेगा कि सर आप काम कैसे करते हो। अगर उसे डाउट लगेगा कि सर आपके लास्ट ईयर सेल्स तो थे चार लाख, इस साल सेल्स आपके सिर्फ दो लाख हुए, ऐसा क्यों सर, ये तो बढ़नी चाहिए ना अगर प्रोग्रेस हो रही है तो। तो ये सब भी पूछ सकता है वो, तो पूछा ताछी भी हो सकती है। ठीक है, ये भी ऑडिट का पार्ट होता है। तो आप समझ गए मोटा माटी, ये सिर्फ डिस्कशन इसलिए था कि एक काम, एक बिजनेस होता क्या क्या है, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं और ऑडिटर उसको स्टार्टिंग टू एंड चेक करता है, ये उसकी ड्यूटी बनती है। और हर चीज़ एक सिस्टम के हिसाब से होगी। पहले ये डॉक्यूमेंट मंगाएगा, फिर उसको चेक करेगा, उसको लगेगा कोई डाउट है तो वापस इनको भेजेगा कि सर बताओ मुझे ये डाउट आ रहा है, क्या ये सही बात है कि गलत बात है। ठीक है, चलो इतना एक बेसिक डिस्कशन था, बहुत ज़्यादा कोई हैवी नहीं था ये, ऑल तो बहुत सी चीज़ें होती हैं बट इतना ही डिस्कशन आपको याद रखना है ऑडिट को समझने के लिए। अब देखते हैं Auditing होता क्या है। देखो अब आप अपने जो du की बुक है वो पढ़ोगे तो उसकी हिस्ट्री दे रखी है, अठारह सौ के एंड में उन्नीस सौ शताब्दी तक का दे रखा है, तो हमें उतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, हमें सिर्फ पढ़ना है कि वो होता Auditing होता क्या है। ऑडिट या Auditing एक ही बात है। Institute of chartered accountant, institute of chartered accountant को हम क्या बोल सकते हैं, आई सी ए आई।
ठीक है, आईसीएआई, आईसीएआई ने इस चीज़ को डिफाइन किया है और बाहर के भी कुछ लोग हैं, ठीक है, जिन्होंने इस चीज़ को डिफाइन किया है, लेकिन हम अभी आईसीएआई का ही पढ़ेंगे, हमारे लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट ज़्यादा यही है। वैसे आपकी बुक में बाहर के राइटर्स भी दे रखे हैं, ठीक है, उनको ज़्यादा रेफर करने की जरूरत नहीं है। जो हमने ये ये कंटेंट दिया है आपको ज़्यादा इसे ही फॉलो करना है और यही लिख के आना है पेपर में, ठीक है। अब डेफिनेशन पढ़ते हैं, इस डेफिनेशन को हम बहुत अच्छे से करेंगे, एक एक चीज़ को करेंगे। देखिए दोस्त, आईसीएआई हैज़ डिफाइंड क्या, Auditing एज, अब देखो ये जो इन्वर्टेड कोमा के अंदर है ना, ये डेफिनेशन है, ठीक है। इसके बाद इसको थोड़ा सा और समझा रखा है, फिर इसके बाद नेक्स्ट पैरा में इसी को और अच्छे से समझा रखा है, और तरीके से और इजी करके या फिर उसको और थोड़ा सा इलेबोरेट करके, ठीक है। आईसीएआई डिफाइंड क्या, auditing as systematic and independent examination, और हमने क्या लिखा था, चेकिंग दी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, जो आपके मन में आया था ना जब मैंने स्टार्टिंग में पूछा था, आपने यही सोचा था मन में, लेकिन एक्चुअल में देखो क्या होता है, वर्ड पर ध्यान देना, ये वर्ड आपको लिखने हैं अगर ये आएगा पेपर में, ऐसे ही आता है क्वेश्चन इसका। आपने ये चीज़ देखी दो चीज़, systematic and independent examination. Examination का मतलब तो आप समझ ही रहे होगे, चेक करना। क्या चीज़ चेक करना, पहले पढ़ लेते हैं। Data, data statement, records, operations, performance. Performance में क्या क्या आ गया, चाहे वो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस हो कंपनी की, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस माने दोस्त इसका मतलब ये होगा कि कितना कमाया, कितना धंधा किया, कितनी सेल्स की, फाइनेंशियल यानी मनी, मनी पैसा, पैसे के हिसाब से आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही है, और अदरवाइज और भी चीज़ें आपकी कैसे रही है। आप कहोगे सर फाइनेंशियली तो होता है, और क्या होता है, जैसे एनपीओ भी होती है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, वो पैसों के लिए काम नहीं करती, वो प्रॉफिट के लिए काम नहीं करती, तो उनका ऑडिट भी होता है, ठीक है। अब उनका ऑडिट होता है उनकी परफॉर्मेंस के लिए, और ये कि वो जो कर रहे हैं क्या वो सही कर रहे हैं या नहीं, ठीक है। एनपीओ में अगर मान लो गरीब बच्चों के लिए कोई आपने संस्था खोली है, तो क्या आप सच में गरीब बच्चों को ही वहाँ पे पढ़ा रहे हो या फिर उनका रख रखाव कर रहे हो या फिर कुछ और ही काम में लगे हो, ठीक है। तो ये चीज़ें, इस चीज़ का भी ऑडिट होता है फॉर स्टेटेड पर्पस, ठीक है, and performance for stated purpose, यानी जिस भी पर्पस के लिए ऑडिट होगा, जरूरी नहीं है कि हमें पूरे बुक्स ऑफ अकाउंट्स ही करनी है ऑडिट, हो सकता है हमें ऑडिट का काम मिल जाए सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक करने का, तो कोई भी पर्पस हो सकता है, कोई एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए भी आप ऑडिट कर सकते हो, आपको ऑडिट मिल सकता है, या फिर आप अपनी कंपनी में किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए, एक आइटम के लिए भी ऑडिट करवा सकते हो। <coughs> सॉरी, ठीक है। अब इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, Systematic and independent word. जब भी आपका ये क्वेश्चन आएगा आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि सिस्टमेटिक और इंडिपेंडेंट वर्ड ज़रूर से ज़रूर लिखना है। बाकी तो आप बना के भी लिख दोगे भाई, ऑडिट का मतलब क्या होता है, examination of books and records and financial statement of an organisation, ठीक है, वेदर इट इज़ फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल, इतना तो आप बना के लिख दोगे, लेकिन अगर आपने ये वर्ड नहीं लिखे ना तो आपको मार्क्स हो सकता है कि वो काट ले, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है हर जगह, हर टॉपिक में, हर एक कॉन्सेप्ट में जो भी चीज़ हम पढ़ेंगे तो उस पर्टिकुलर टॉपिक के ना कुछ कीवर्ड्स होंगे जो आपको ध्यान रखने हैं, याद रखने हैं, जिसकी वजह से वो देखेगा एग्जामिनर जो चेकर है, उन वर्ड्स को देख के ही आपको वो <coughs> नंबर अलॉट करेगा। उसी से आपका इंप्रेशन अच्छा बनेगा कि हाँ इस बच्चे को आता है, ये पढ़ के आया है घर से। चलो सिस्टमेटिक का मतलब क्या हो गया, देखो वर्ड ही ईजी है, ये आराम समझ में आ जाएगा। सिस्टमेटिक का मतलब ये हुआ कि कोई भी जो ऑडिट का आप प्रोसेस लगाओगे, आप कोई भी चीज़ चेक करोगे, वो एक सिस्टमेटिक ढंग से करोगे। ऐसा नहीं है कि आपने सेल्स उठा ली अपने मन से, यहाँ से परचेज उठा लिया, कुछ भी चेक कर रहे हो आप कंपनी में जाके, नहीं, एक सिस्टम होगा। पहले आप कंपनी को मान लो आपको सेल्स ही चेक करना है, हम बेसिक बेसिक एग्जांपल लेके चलेंगे समझने के लिए जितना हो सके। चलो फिक्स एसेट्स मान लेते हैं, मान लो हम फिक्स एसेट चेक कर रहे हैं, तो क्या करोगे आप, सीधा चले जाओगे कि मशीन, मशीन की फैक्ट्री में चले जाओगे, मशीन देखोगे कि देखो यार मशीन आपकी ऐसी है, ख़राब हो गई है, तो इसको दस साल हो गए हैं। नहीं, पहले आप मशीन की आप उससे फिक्स एसेट्स का रजिस्टर मंगाओगे। अब रजिस्टर देखोगे कि हाँ पहले रजिस्टर तो देख लो सब कुछ ठीक लग रहा है कि नहीं लग रहा, इस साल कुछ चीज़ें परचेस की थी, कुछ एसेट परचेस किए हैं, हाँ या ना, अगर किए हैं तो क्या उस पर डेप्रिसिएशन सही से लगाया है, हाँ या ना। पहले हमने डॉक्यूमेंट चेक किए, यानी sales register, fix asset register check किया, उसके बाद हम हो सकता है हमें कोई डाउट लगे कि यार ये मशीन तो इनकी छोटी सी फैक्ट्री है, इसने तीन मशीन कहाँ लगा दी इतनी बड़ी बड़ी। अगर हमें कुछ ऐसा डाउट आ रहा है तब हम जाएंगे उसकी फैक्ट्री में चले जाएंगे कि हाँ चलो भाई एक बार मशीन देख के तो आ जाएं। तो हर चीज़ एक सिस्टमेटिक वे में होगी, हमारा ऑडिट एक सिस्टमेटिक वे में होगा। आप डॉक्यूमेंट मंगाओगे, वहाँ से डॉक्यूमेंट आएगा कंपनी से, उसको आप चेक करोगे, फिर वापस कंपनी को भेजोगे, यानी मैनेजमेंट को भेजोगे कि भैया बताओ मुझे ये डाउट लग रहा है, क्या ये सही बात है गलत बात है। वो आपको फिर से बताएगा। अगर आप सेटिस्फाई हो जाते हो कि हाँ सामने वाला सही बोल रहा है तो आप उस चीज़ को राइट मार दोगे। अगर आप सेटिस्फाई नहीं होते हो तो आप उसका एक पॉइंट बना लोगे। जब आप अपने लास्ट में रिपोर्टिंग करोगे ना, ऑडिट रिपोर्ट बनाओगे, तो आप वहाँ पे लिख दोगे कि मुझे ना इस चीज़ में डाउट लग रहा था, वहाँ पे बहुत सारे पॉइंट लिखोगे आप, ठीक है। तो पॉइंट इज़ कि सिस्टमेटिक का मतलब सिंपल सिस्टमेटिक ही है, क्योंकि जो भी हम ऑडिट का काम करेंगे वो हम एक सिस्टमेटिक ढंग से करेंगे, इधर उधर से कुछ भी कहीं से भी उठा के नहीं करेंगे।
दूसरा, इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन, इसको ऐसे कर लेते हैं ना, ये एक वर्ड लेके चलो आप, इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन। अब इंडिपेंडेंट क्या होता है सर? इंडिपेंडेंट आप बचपन से सुनते आ रहे हो, बचपन से तो नहीं बोलूँगा, बट अभी आप सुन रहे होगे कि यार अपने पैरों पे खड़ा हो जा, अपने पैरों पे खड़ा हो जा। आप ही मन में सोचते होगे कि यार अब तो अपने दम पे कमाना चाहिए, अभी आप कुछ टाइम बाद ये करोगे भी, तो आप इंडिपेंडेंट होना चाहते हो, आप किसी के भरोसे नहीं रहना चाहते हो, अपने खुद के डिसीजन लेना चाहते हो, ठीक है। तो वही यहाँ पे अप्लाई कर दो बस। मैं आपको बहुत उल्टा सीधा एग्जाम्पल नहीं लूँगा, बहुत हैवी एग्जाम्पल नहीं बनाऊँगा, बहुत हल्के में कोशिश करेंगे समझने की। तो ऑडिटर इंडिपेंडेंट होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि उसका कुछ, आ, कुछ सोच ले कि यार ये कंपनी में तो मेरा दोस्त है, ठीक है, तो इसका मैं क्या छोटी मोटी चीज़ें नेगलेक्ट कर दूँ, छोटी मोटी चीज़ों को मैं छोड़ देता हूँ, चलो यार थोड़ा सा घोटाला हो गया छोड़ देते हैं, मेरे दोस्त की कंपनी है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। वो पर्सन बिल्कुल इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसका कंपनी से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, उसी हिसाब से वो चीज़ों को चेक करे, एग्जामिनेशन करे उसका, ठीक है। तो अब देखो, अब ये डेफिनेशन बनी कंप्लीट कि आईसीएआई कहता है कि ऑडिट क्या है। ऑडिट एक systematic and independent examination of data, statement, record, operation. Statement जैसे आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट हो गई, P and L, profit and loss account, balance sheet, cash flow, record, जो भी आप रिकॉर्ड सेल्स रजिस्टर वगैरह बनाते हो ना, फाइल्स वगैरह बनाते हो, रिकॉर्ड हो गए। ऑपरेशन, अब ऑपरेशन क्या होता है सर? ऑपरेशन का मतलब ये पूरा ऑपरेशन तो हुआ, यहाँ से अब पहले रॉ मटेरियल आया, फिर यहाँ से फिनिश गुड्स बना, फिर यहाँ से सेल कर दिया। अब ऑपरेशन क्या ये सही कर रहा है कि नहीं कर रहा, ठीक है, इसका ऑपरेशन भी चेक करना है कि ये अपने धंधे को सही सुचारू रूप से चला रहा है कि नहीं चला रहा, उसमें कुछ गलतियाँ तो नहीं कर रहा, घोटाले तो नहीं कर रहा, गड़बड़ी तो नहीं कर रहा, ठीक है, कहीं मोबाइल में छोटे छोटे ड्रग्स के पैकेट डाल कर तो नहीं ले जा रहा, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ, मतलब कि सारी चीज़ की ऑपरेशन जो है, ऑपरेशन उस चीज़ के हिसाब से जो कंपनी धंधा कर रही है उसी के हिसाब से हो रहा है कि नहीं हो रहा, सेल्स का डिपार्टमेंट सही से अपना काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये भी चीज़ें होती हैं। ये चीज़ें इंटरनल ऑडिट करता है, इंटरनल ऑडिटर, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। चलो बहरहाल आगे चलते हैं। तो मेन पॉइंट आपका रहेगा यहाँ पे सिस्टमेटिक एंड इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन, ये आपको ध्यान रखना है जब भी Auditing की डेफिनेशन आए, पेपर में आने के बहुत चांसेस होते हैं, पहला ही क्वेश्चन आता है सीधा इसका।
ठीक है, जिसमें आपको सबसे पहले डेफिनेशन पूछेगा वो, तो आपको ये दोनों वर्ड याद रखने हैं। अब इसी चीज़ को और सरल वे में बता दिया है। देखो, in any auditing situation the auditor perceives and recognise the proposition before him for examination, collect evidence, evaluate the same and on this basis formulate his judgment is communicated through his audit report. Sir समझ नहीं आया, सर लैंग्वेज थोड़ी भारी पड़ रही है। देखो, इसने उस पूरे प्रोसेस को एक ही बार में बता दिया। देखो, Auditing सिचुएशन में होता क्या है, ऑडिटर क्या करता है, perceive and recognise the proposition, मतलब वो रिकॉर्ड्स लेता है, उनको रिकॉग्नाइज करता है कि हाँ भाई रिकॉर्ड्स सही हैं, क्या है क्या नहीं है, चेक करता है, कहने का मतलब, ठीक है। प्रपोजिशन मतलब रिकॉग्नाइज the proposition, proposition मतलब यहाँ पे ऐसा कहने का मतलब ये है, जो भी डॉक्यूमेंट चेक कर रहा है उसमें वो अलग अलग चीज़ों को चेक करता है, अमाउंट चेक करेगा, कोई बहुत बड़ा अमाउंट की सेल तो नहीं हो गई, कैश आया है कि नहीं आया, ठीक है, वो जो जो चीज़ें चेक करेगा वो डिस्कशन आई है, ठीक है। अब उसने चेक कर लिया यहाँ पे before him for for examination, वो चेक uh, मतलब उसके पास ये सारे डॉक्यूमेंट आएंगे जिसको वो एग्जामिन करेगा, कलेक्ट करेगा एविडेंस। अब सबूत भी तो इकट्ठा करेगा ना। आप मान लो ऑडिटर के पास, ऑडिटर बोलता है मैनेजमेंट से, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से कि सर आपने ना एक मशीनरी फालतू खरीद रखी है, आपके पास वो मशीनरी है ही नहीं, तो आपके पास प्रूफ क्या होंगे ये बोलने के, क्या होंगे प्रूफ? आपके पास आपके फिक्स एसेट्स में, एक और स्लाइड डाल देता हूँ, फिक्स एसेट्स के रजिस्टर में, रजिस्टर में एक आ रहा होगा कि मशीनरी परचेज्ड कितना, मान लो इसमें आ रहा है दस लाख, ठीक है, दस लाख की मशीनरी आ रही है, लेकिन आप उसकी फैक्ट्री में जाके आपने देखा ना यार वो को, कोई नई मशीन थी ही नहीं वहाँ पे, ठीक है, तो आप मैनेजमेंट का क्या बोलोगे कि देखो सर देखो आपके रजिस्टर में तो आ रहा है लेकिन फैक्ट्री में कोई मशीन नहीं पड़ी, तो आपके पास सबूत क्या हुआ, ये रजिस्टर हो गया और मशीनरी कोई है नहीं, तो ये आपका एविडेंस हुआ। एविडेंस का मतलब सबूत, ठीक है। वो एविडेंस कलेक्ट करेगा, उसको इवेल्युएट करेगा, एविडेंस कलेक्ट तो कर लिया, अब उसको इवेल्यूट भी तो करेगा ना। इवेल्यूट मतलब उसको चेक करेगा, सबूत को भी चेक करेगा कि हाँ जो मेरे पास सबूत आया है इस बिल के हिसाब से मशीनरी नहीं है, पक्का नहीं है ना, वो फैक्ट्री में जाकर देखेगा ना कि नहीं है, उसको इवेल्यूट तो करेगा कि हाँ भाई मशीन है या नहीं है, परचेस तो दिखा रखा है इसने, तो वो इवेल्यूएट करेगा यानी चेक करेगा, एक तरह से वेरीफाई करेगा, ठीक है, उस चीज़ को। और उसके बाद इन सब के बेसिस पे फॉर्मुलेट करेगा अपनी जजमेंट और इन्हीं सबको कम्युनिकेट कर देगा अपने ऑडिट रिपोर्ट में। इसने पूरी चीज़ बता दी ऑडिट में क्या होगा। ऑडिटर रिसीव परसीव करेगा, अब इसको सरल लैंग्वेज में बोले तो रिसीव करेगा, रिकॉग्नाइज करेगा डॉक्यूमेंट्स जो उसको मिलेंगे बिफोर हिम, यानी कंपनी उसके उसको देगी कि ये लो सर हमारे बुक्स पकड़ो आप। तो पहली लाइन में बुक्स मिल गई, दूसरी लाइन में क्या बोल रहा है ये कि ऑडिटर करेगा उसको एग्जामिन, ठीक है, एग्जामिन करेगा, सबूत इकट्ठे करेगा, उन सबूतों को चेक करेगा, ठीक है, तो उसके बेस पे अपने जजमेंट देगा कि हाँ मेरे हिसाब से चीज़ सही है कि गलत है, और इन्हीं सब चीज़ों को वो अपनी रिपोर्ट में डाल देगा, ठीक है। ये हुआ आपका Auditing का डेफिनेशन कंप्लीट। ऑडिट का मतलब क्या होता है ये मत लिख के जाना सर ऑडिट का मतलब होता है बस सिस्टमेटिक एंड इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन, या फिर ऑडिट का मतलब होता है सिर्फ बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक करना, ठीक है। कुछ लोग बोर हो रहे होंगे आज पहली क्लास में, बट यार ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं दोस्त, ये नहीं करोगे तो आगे आपको दिक्कतें आएंगी, तो इसीलिए पहला समय थोड़ा लगा लो ताकि बाद में आपको ईजी हो समझने में, यानी आप अपना बेस स्ट्रॉन्ग कर रहे हो ताकि बिल्डिंग अच्छी बने, नींव अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ लग रही है। अब देखो, हालांकि Auditing, Auditing का मतलब यहीं तक है, लेकिन होता क्या है ना, आप उस चीज़ को और ईजी वे में लिखते हो, अपना आंसर आपको बड़ा भी करना है, तो आप दूसरे राइटर्स ने जो ऑडिट के बारे में बोला है, दूसरे राइटर ने जो ऑडिट के बारे में बोला है, आप वो भी डेफिनेशन डालते हो ताकि आपका आंसर थोड़ा और बड़ा हो जाए। अब अदर वे में समझते हैं। Auditing is systematic examination of books of accounts and records of the business, या फिर कोई और ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ तो बिजनेस बोल दिया, अदर ऑर्गेनाइजेशन का मतलब ये कहना क्या चाहता है, ये कहना चाहता है एनपीओ, not profit organisation, या फिर गवर्नमेंट का ऑडिट कर रहा है कोई, ठीक है, तो इसलिए बोल रहा है अदर ऑर्गेनाइजेशन। कंपनियों को तो ऑडिट हम करेंगे ही करेंगे, जिनका हमें प्रॉफिट चेक करना है, धंधा चेक करना है, काम चेक करना है, लेकिन अदर भी हो सकता है, कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन भी हो जो प्रॉफिट के लिए बनी ही ना हो। जैसे आपने एनपीओ पढ़ा ही है अपने बचपन में, बचपन में मतलब सर, सर इलेवन ट्वेल्थ में, ठीक है, या फिर अभी आपके फर्स्ट ईयर में भी सब्जेक्ट में होगा।
Correct. In order to ascertain or verify to report upon the fact regarding the financial statement and result thereof. तो एग्जामिन क्या करेंगे, उसको चेक करने के लिए, उस पर रिपोर्ट देने के लिए, अपनी ओपिनियन बताने के लिए। ओपिनियन क्या होगी इसको हम पूरा बहुत अच्छे से आगे भी समझेंगे। अभी के लिए देखो तो आपको एग्जाम में क्या करना होगा दोस्त, <coughs> सॉरी, ये डेफिनेशन तो आपको लिखनी ही है। इसी डेफिनेशन को आप थोड़ा सा अपनी लैंग्वेज में यहाँ लिख सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक ये थोड़ा आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। और इस वाले डेफिनेशन को ही देखो इन्होंने और इजी वे में यहाँ पे डाल दिया है। इससे क्या हुआ, आपकी जो Auditing का मतलब सिर्फ इतना होता, ठीक है, यहाँ तक होता, ये एक दो तीन, तीन भी नहीं, ढाई लाइन में ऑडिट का मतलब ख़त्म हो जाता। लेकिन जब आपको एग्जाम में लिखना है तो ऐसे लिखना है, तभी आपको मार्क्स मिलेंगे। यानी आपका एक पेज तो लगभग इसी में ख़त्म हो जाएगा भाई, समझ रहे हो आप बात को। ऐसे ही नहीं आपको बो-, बोला जाता है कि ऑडिट में, थियोरेटिकल सब्जेक्ट में du के एग्ज़ाम में हमें ज़्यादा लिखना होता है, तो इसी वजह से ऐसी ऐसी चीज़ें ही आपको काम आएंगी कि डेफिनेशन के बाद उसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन कीजिए अच्छे से अपनी लैंग्वेज में। डेफिनेशन तो आपने जो बुकिश लैंग्वेज में है वो कर दिया, अब उसको आप अपनी लैंग्वेज में कर दीजिए, और उससे डेफिनेशन को किसी और ऑथर ने लिखा हुआ है तो वो भी कर दीजिए, आप उसको भी लिख दीजिए, ठीक है।